हेले श्टुडेंट, वेलकम टू माई यूटूब चैनल एकेम्टी कोर्स, आज मैं क्लास नाइंद का चेप्टर टू, पोलोनोमियल्स, उसका एक्सरसाइज 2.2 का क्वेश्चन नमब 3 का, पार्ट थर्ड बताने जा रहा हूं, पार्ट थर्ड का मतलब समझेए, आपके क्व Sat To We Do 4 के सब्सक्राइब इसको बताने जा रहा हूं, पार्ट फोर्ड में इन दोनों को बताने जा रहा हूं, पार्ट फोर्ड में इन को बतांगा, आप सारे वीडियो देखने के लिए आप हमारे प्लेलीस्ट में जाकर देख सकते हैं, चल całकर आइए पार्ट थिर्ड को सम निकालने के लिए जो x का value है इस variable में put कीजिए मतलब इस x का value पूट कीजिए अगर इस p x का value 0 आ गया तो है देखिए कैसे p x का value कहा दिया है 0 त्याँ 0 पूट कीजिए क्या जाएगा 0 का square तो p 0 is equal to 0 हो जाएगा यानि है आप बता सकते हैं कि x square का 0 is of polynomial 0 है बस अब आईए इसको देखते हैं question number 6 को तो बताना है कि l x plus m इसका polynomial मतलब 0 is of polynomial minus m upon l है तो आईए इस minus m upon l को इसमें put करते हैं अगर इस p x का value 0 आ गया तो है नहीं है तो नहीं है तो p minus m upon l तो क्या जाएगा l into minus m upon l plus m l c l cancel कर दीजिए p m upon l तो आप p यह minus में है तो क्या जाएगा minus m plus m तो minus m plus m के क्या हो जाता है 0 हो जाता है मतलब यह भी 0 is of polynomial है मतलब l x plus m का 0 is of polynomial minus m upon l है बस आपको इसे बताना है पहले इस variable जो x का value दिया है इसमें put कीजिए अगर और इस p x का value यानि p x is equal to 0 आ गया और यहां भी अगर 0 आ गया तो 0 is of polynomial है अगर नहीं आया होता है तो 0 is of polynomial नहीं है पस आपको इसे करना है अगर हमारा वीडियो अच्छा लगी तो हमारा चैनल एक केम की कोर्स को सब्सक्राइब कीजिए एक लाइक कीजिए और बागी के पार जैसे 1,2,4 देखने के लिए आप हमारे प्लेइलिस्ट में जाएगी